Hello, good evening everyone, welcome to our YouTube channel Old School Mentor. तो आई होप आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, ठीक है। तो जो हमारा जो इंडियन ज्योग्राफी का टॉपिक चल रहा है Mountains of India, जिसमें से हमारे दो लेक्चर ऑलरेडी हो चुके हैं और आज जो है हमारा तीसरा उसी टॉपिक का Mountains of India का तीसरा पार्ट है, ठीक है। आपको सामने दिख रहा होगा। इससे पहले जो हमने पढ़ा था उसको एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं। और मुझे लगता है कि यार <clears throat> जितना अच्छा सा मैंने यहाँ पढ़ाया आपको, इतना पूरे यूट्यूब चैनल पे किसी ने नहीं पढ़ाया। आप जाके एक बार सर्च करके देख लेना। हमने पहले पढ़ा था हिल्स, माउंटेन्स, प्लेट्यूज के बारे में, ठीक है। आई होप आपको बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया हो गया। माउंटेन्स के बारे में मैंने आपको बताया था कि जो जनरली तौर पे स्नो कैप्ड रहती हैं, यानी बर्फ से ढकी हुई रहती हैं। हिल्स के बारे में मैंने आपको बताया था कि हिल्स जो होती हैं माउंटेन से जो उसके बाद आती हैं वो हिल्स आती हैं। उसके बाद हमने प्लेटिव्स के बारे में पढ़ा था जहाँ पर जनरली तौर पर लोग रहते हैं, ठीक है। लोग तीनों में रहते हैं, प्लेटिव्स में भी रहते हैं, हिल्स में भी रहते हैं, माउंटेन्स में, में भी रहते हैं। लेकिन मैं जो आपको बताया था कि सबसे ज़्यादा माउंटेन्स में, फिर सॉरी सबसे कम माउंटेन्स में, फिर उसके बाद हिल्स में, फिर उसके बाद प्लेटिव्स में सबसे ज़्यादा लोग रहते हैं। उसके बाद हमने डिस्कस करा था आगे माउंटेन्स के बारे में भी, ठीक है, कि ब्लॉक माउंटेन क्या होती हैं, फोल्ड माउंटेन क्या होती हैं, और उसके बाद वोल्केनिक माउंटेन कौन सी होती है ना, जिसमें मैंने आपको इमेज में बताया भी था फूजी माउंटेन के बारे में। देन उसके बाद हमने हिल्स के बारे में बताया था, ठीक है, और <clears throat> हिल्स के बारे में भी हम डिस्कस कर चुके थे। अब हिल्स के बारे में आगे और पढ़ेंगे, ठीक है। देन फिर उसके बाद जो हम लास्ट टॉपिक जो हमने अभी पार्ट सेकंड वाला टॉपिक पढ़ा था, उसमें हमने पढ़ा था Himalayas के बारे में, जहां पे हमने सबसे पहला जो डिस्कस किया था वो किया था ट्रांस हिमालयन रीजन के बारे में, ठीक है। और मैंने आपको एक चीज मैप के थ्रू समझाने की कोशिश की थी कि ट्रांस Himalayas कौन होती हैं, जो ग्रेटर हिमालय से ऊपर आती हैं, ठीक है, उसको हम ट्रांस Himalayas बोलते हैं। जैसे कैराकोरम के हो गया, कैलाश हो गया, लद्दाख हो गया ना। और मैंने आपको यह भी बताया था कि कैलाश की पहाड़ियां किसको कहते हैं, है ना। लद्दाख की पहाड़ियां जब तिब्बत में घुस जाती हैं उन्हीं को हम कैलाश बोलते हैं, ठीक है। ये सब चीजें हमने डिस्कस की हुई हैं ऑलरेडी, ठीक है, मैप के थ्रू की हुई हैं, विद पिक्टोग्राफिक इमेज की हुई है। तो आई होप मैंने आपको जितना समझाया है उतना आपको समझ आ गया होगा। अब आपने कहा कमेंट सेक्शन में कि <clears throat> लेपुलेक ये सॉरी पासेस के बारे में पढ़ाना है, तो देखो पासेस की वीडियो मैं बना दूंगा और मुझे लगता है विद इन वीक के अंदर, इसी वीक के अंदर जो है आपको मैं वो पासेस की एक वीडियो बना दूंगा। मैं उसके ऊपर पीपीटी तैयार कर रहा हूं, वेरी सून आपको अवेलेबल हो जाएगी, ठीक है। उससे पहले आपको क्या करना है कि मैप को समझने की कोशिश करनी है। देखो अगर आपको मैप आ जाएगा ना तो माउंटेन्स भी क्लियर हो जाएंगी, रिवर्स भी क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। अगले अगर आपको मैप नहीं आएगा तो दिक्कत बनेगी, ठीक है, इसलिए ध्यान रखना इस चीज के बारे में। तो आज जो है हम हमने पढ़ा था ट्रांस Himalayas के बारे में, आज हम पढ़ेंगे ग्रेटर Himalayas के बारे में, ठीक है। विद मैप इसको हम समझेंगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे ग्रेटर Himalayas के बारे में, फिर उसके बाद हम पढ़ेंगे मिडिल Himalayas के बारे में, ठीक है। फिर देन उसके बाद हम पढ़ेंगे आउटर Himalayas के बारे में, और उसके बाद हम पढ़ेंगे नॉर्थ ईस्टर्न हिल्स के बारे में, ठीक है।
तो माउंटेन क्या होते हैं? पहाड़ होते हैं, ठीक है। पहाड़ कितने टाइप के होते हैं वो भी हमने पढ़ लिया हुआ है। फिर उसके बाद हम पढ़ते हैं हिल्स के बारे में, ठीक है। चलिए वन बाय वन करके डिस्कस करके पढ़ेंगे, ठीक है। मैंने आपको पहले ही बता चुका हूं, हम जितना भी पढ़ेंगे धीरे से पढ़ेंगे, आराम से पढ़ेंगे, मजे के साथ पढ़ेंगे। और देखो यार, चैनल को ना सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है, और मेरी वीडियो को शेयर कर दिया करो यार। मतलब मैं अगर इतनी मेहनत करता हूं आपके लिए तो आपका भी फर्ज बनता है ना यार, चैनल कम से कम लाइक कर दिया करो वीडियोस को, ठीक है। और एक बार कमेंट सेक्शन मुझे जरूर बताना कि मेरी वीडियोस कैसी लगी हैं आपको। देखो जैसा मैं जैसा मैंने पीपीटी तैयार की है ना आपके लिए, और जैसा मैं समझाता हूं, ठीक है, मुझे पूरा यकीन है कि पूरे यूट्यूब उठा के देख लो, किसी ने इतने अच्छे से नहीं पढ़ाया का आज तक। मुझे लगता है बहुत सारे बच्चों का माउंटेन और हिल प्लेटू के बीच में डिफरेंस ही पता नहीं था उनको। तो मैंने जिस तरीके से आसानी से समझाने की आपको कोशिश की है, आई होप आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम पढ़ेंगे ग्रेटर Himalayas के बारे में। तो आई होप आपको ट्रांस Himalayas के बारे में कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। अगर किसी बच्चे ने ये वीडियो सिर्फ यहां से स्टार्ट करा तो मैं उसके रिक्वेस्ट करता हूं कि पहले जाके जो पहले मेरी दो वीडियोस है Mountains of India की वो देख ले, उससे पहले फिजियोग्राफी ऑफ India की जो वीडियो बनाई वो भी देख ले, फिर उसके बाद ये वीडियो देखेगा तो उसको समझ आ जाएगा। अगर आप बीच में से देख रहे हो ना तो फिर आपको कुछ भी समझ नहीं आने वाला, ये आपको पहले ही सुन लो, ठीक है। चलिए ग्रेटर Himalayas के बारे में हम बात करेंगे। देखो ग्रेटर Himalayas को हम हिमाद्री भी बोलते हैं। हिमाद्री क्यों बोलते हैं? क्योंकि हिम का मतलब होता है बर्फ, ठीक है, और ये सबसे ज्यादा हाईएस्ट पे आती है, इसलिए इसको हम हिमाद्री बोलते हैं। और ये सारा साल बर्फ से ढकी हुई होती है। यहाँ पे जो है ना मैक्सिमम इसकी रेंजेस बहुत ज्यादा होती है, मतलब ये चलती रहती है, ठीक है, कभी बीच में खत्म नहीं होती। मतलब अगर कोई पास वगैरह बीच में आता है तो जाके खत्म होती है, मतलब थोड़ी सी टर्न होती है, अदरवाइज ये चलती ही रहती है लंबी, ठीक है। मतलब आप यहां से मान के चलो कि कश्मीर से लेकर नामचा बरुआ तक आगे चलती है, ठीक है। इसमें से कुछ पासेस वगैरह आते हैं, ठीक है। ये देखिए जैसे लद्दाख में जोजिला है, तो मैं आपको जब पासेस की वीडियो बनाऊंगा ना तो उसमें आपको मैं सारे के सारे पासेस क्लियर करवा दूंगा। उसमें आपको घबराने की दिक्कत नहीं है कि मतलब ये क्या पासेस हैं, कौन से क्या होते हैं, आपको दिक्कत नहीं है। आप जस्ट आप जनरली तौर पर समझ लो कि लद्दाख में जोजिला पास है, हिमाचल प्रदेश में बारालाचा ला, शिपकिला ला का मतलब ही पास होता है, ला का मतलब ही पास होता है, बस जनरली तौर पर इसको मतलब खुद से कहते हैं, ठीक है। उत्तराखंड थंगला पास, नीति पास, लिपुलेख, ठीक है, सिक्किम में आ गया नथुला, जलीपला, अरुणाचल प्रदेश में बमडीला, ठीक है। It is mainly formed crystalline. अच्छा, ये जो ग्रेटर Himalayas होते हैं ये जनरली तौर पे किससे बने होते हैं? क्रिस्टलाइन रॉक से बने होते हैं, यानी ग्रानाइट्स और जिनेसिस, ठीक है। तो ये सारे के सारे जो है क्रिस्टलाइन रॉक से बनी हुई होती हैं ग्रेटर Himalayas, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट जो है हम the greater Himalayas are almost continuous range. मैंने आपको पहले ही बताया था कंटिन्यूस रेंज मतलब खत्म नहीं होती है, चलती रहती है, कश्मीर से लेकर नामचा बरुआ तक। नामचा बरुआ कहां पर है? अरुणाचल प्रदेश के ऊपर है, ठीक है। तो वहां तक मतलब नामचा बरुआ सारा वहीं उसमें अरुणाचल प्रदेश में ही आता है, लेकिन ऊपर वाले एरिया में आता है। तो मतलब कश्मीर से लेकर नंगा पर्वत से लेकर नामचा बरुआ तक ये चलती रहती है पहाड़ियां, इसलिए हम इनको ग्रेटर Himalayas कहते हैं, ठीक है। तो ये कभी खत्म नहीं होती, इनकी कंटिन्यूस रेंज है इसकी, ठीक है।
The Greater Himalayas receives less rainfall as compared to the Lesser Himalayas and the Shivaliks, जो हम आगे पढ़ने जा रहे हैं। कह रहा है कि जो ग्रेटर Himalayas है इसमें बारिश बहुत कम होती है, ज्यादातर ये बर्फ से ढकी हुई होती है, ठीक है, यानी स्नो कैप्ड माउंटेन होती है, ठीक है, compare to lesser Himalaya and Shivaliks, ठीक है। तो ये ग्रेटर हिमालय कंसेप्ट हो गया। अब हम आते हैं मिडिल Himalayas के ऊपर, ठीक है। मिडिल Himalayas क्या है? Less in height and discontinuous, मैंने आपको पहले ही बता दिया, ठीक है, कि ऑब्वियसली इनकी जो हाइट है, मतलब ग्रेटर Himalayas की जो हाइट है, मैं आपको बताता हूं, ग्रेटर Himalayas की जो हाइट है ना, आ, क्या हो गया यार, ठीक है, ये देखिए, ये आ, मैं थोड़ा सा स्क्रीन बड़ी हो गई, ठीक है, ये यहाँ पे, ठीक है, उसके बाद क्या हो गया, उसके बाद उसके बाद ठीक है, चलिए ये देखिए, ये ग्रेटर Himalayas है। ग्रेटर Himalayas के बारे में मैंने आपको बताया, इसकी जो हाइट है ना, जनरली तौर पे इनकी जो हाइट है वो 6100 मीटर है, ग्रेटर Himalayas की बात कर रहा हूं। और मैंने आपको पीछे वाली क्लास में क्लियर करवा चुका हूं कि हम हाइट को मेजर कैसे करते हैं, अबव सी लेवल, समुंदर से हम ऊपर उसको मेजर करते हैं, ठीक है। तो इनकी हाइट के बारे में हम बात कर चुके हैं, ठीक है। तो इसके बाद नेक्स्ट वाला जो है, अभी हम पढ़ रहे थे इसके बारे में, तो ये देखिए लेस इन हाइट, ऑब्वियसली आप ग्रेटर Himalayas से हैं तो ग्रेटर Himalayas है, तो ग्रेटर Himalayas से नीचे आती है मिडिल Himalayas, इसी को हम लेसर Himalayas भी बोलते हैं। ग्रेटर Himalayas को हम हिमाद्री बोलते हैं, ठीक है, मतलब ग्रेटर हिमालय भी बोलेंगे, हिमाद्री भी बोलेंगे, बर्फ से ढकी हुई होती है। इनको हम मिडिल Himalayas बोलते हैं या फिर लेसर Himalayas बोलते हैं, ठीक है, यानी बीच में आती हैं, ठीक है। मैं आपके थ्रू मैं आपको लास्ट में समझाऊंगा। Less in height and discontinuous, मतलब हाइट में छोटी होती हैं, ठीक है। इनकी डिस्टेंस क्या होती है, 370, 3700 से लेकर 5 4500 मीटर के बीच में होती है अबव सी लेवल से, ठीक है। इंपॉर्टेंट रेंजेस कौन कौन सी आती है, जैसे पीर पंजाल वाला एरिया, ठीक है, धौलाधार हिमाचल प्रदेश में, मसूरी जो है उत्तराखंड में, ठीक है। उसके बाद जो है महाभारत जो है नेपाल में है, ठीक है। दार्जिलिंग जो है, दार्जिलिंग हिल जो है वेस्ट वेस्ट बंगाल में, वेस्ट बंगाल में, ठीक है। अच्छा, the flat valleys between the Lesser Himalaya and the Shivalik range are called doons. अब देखिए, आप समझिए दून्स किसको बोलते हैं, क्योंकि ये समझना बहुत जरूरी है। मैं आपको समझा देता हूं। देखिए, अगर ये माउंटेन है, माउंटेन के बाद ये मिडिल Himalayas बन रही हैं, उसके बाद ये शिवालिक्स बन रही हैं, ये वाली मतलब थोड़ा इससे कम होंगी, ये अगर माउंटेन्स है, माउंटेन्स के बाद ये मिडिल हिमालय और ये शिवालिक्स बनेगी, ठीक है। अब कभी क्या होता है, मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो हिमालय जो है ना ग्रो करती हैं, ठीक है, क्यों करती हैं? दो प्लेटों के टकराने से। अब जब वो दो प्लेटें आपस में टकरा रही हैं तो बीच में ये कुछ यहाँ का हिस्सा कुछ यहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है, ठीक है, यहाँ मतलब यहाँ से जब प्लेट टकरा रही है तो यहाँ वाला हिस्सा यहाँ बीच में आ रहा है। अब ये दो हिस्सा बीच में जो आ रहे हैं, ये दो हिस्से जो बीच में आ रहे हैं, जहाँ पे अभी रिफ्ट वैली बन गई, यानी एक प्लेन वैली बन गई, अब इसके ऊपर लोग रह सकते हैं, प्लेन हो गया, इन्हीं को हम दून्स बोलते हैं। यानी ये देखिए आप ध्यान में देखिए, लेसर हिमालय और शिवालिक्स के बीच में, यानी आपने ये जो पढ़ा ये था ग्रेटर हिमालय, ये आ गया ग्रेटर हिमालय, और ये आ गया मिडिल हिमालय, ठीक है, और ये आ गया शिवालिक्स, ठीक है। अब ये जो बीच वाला जो एरिया है ना, बीच वाला एरिया कहता है मिडिल और शिवालिक्स के बीच वाला जो एरिया है, ये वाला, ये वाला, ये वाला, इनको हम दून्स बोलते हैं। यानी जब ये रहने के काबिल हो जाएं, जब आप इसके ऊपर रह सको, अपना घर बना सको, अपना कुछ भी मतलब कंफर्टेबल हो जाए बनाने के लिए, क्योंकि जनरली तौर पहाड़ इस टाइप का होता है, इस तरीके से, जहां पे घर बनाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है ना, कॉस्टली कंपेयर ज्यादा हो जाता है, मतलब कंफर्टेबल नहीं हो पाते हो आप वहां पे। जब इस टाइप का हो जाता है तो इनको हम दून्स बोलते हैं, और इन्हीं को ये जो है दून जो है वो हमेशा लेसर हिमालयाज में आती है, मिडिल हिमालयाज में आती है। ये बात आपको याद रखनी है, एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। जैसे Shivalik range are called Doon और Doons which of Dehradun is the most famous है ना। दून बहुत सारे आपने देखे होंगे, जैसे कोटली दून आ गया, ठीक है, कोटली दून आ गया, पटली दून आ गया, ठीक है, देहरादून आ गया, जिसमें सबसे ज्यादा फेमस जो है वो देहरादून है, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है देहरादून जो है सबसे फेमस है। Pir Panjal longest range of the middle Himalayas, मैंने आपको बताया कि मिडिल हिमालयाज जो है इनकी रेंज कंटिन्यूस नहीं होती है जैसे ग्रेटर हिमालयाज की होती है, लेकिन डिफरेंस क्या है कि पीर पंजाल में, सॉरी जो मिडिल हिमालय में जो है अगर कोई रेंज ज्यादा बड़ी है तो वो कौन सी है, पीर पंजाल, पीर पंजाल वाली रेंज जो ज्यादा है मिडिल हिमालयाज में, ठीक है। इसके साथ Jhelum river and Chenab river बीच में आता है, ठीक है। फेमस पासेस कौन कौन से, पीर पंजाल पास, बनिहाल पास है ना, जो बनिहाल पास जो जम्मू कश्मीर श्रीनगर को जो कनेक्ट करता है। तो ये सारी सारे पासेस जो हैं, जो मैं पासेस वाली वीडियो लेके आऊंगा, ठीक है, मैं पीपीटी तैयार कर रहा हूं, तो उसमें से आपको सारी की सारी जो कवर करवा दूंगा पासेस के बारे में, ठीक है। Dhauladhar ranges are the extension of Pir Panjal into Himachal Pradesh. देखो धौलाधार रेंज जो है ना ये हिमाचल प्रदेश में भी है, ठीक है, ये भी आपको याद रखनी है। They are cut by the across by the river Ravi, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में जो चंबा वाले जो एरिया में वहां पे जो रिवर है, है ना, वो रावी रिवर है। तो ये चीजें आपको याद रखनी है, ठीक है। देन उसके बाद इसी का नेक्स्ट वाला पार्ट जो है वो है the range consist of the famous valley of Kashmir, Kangra and Kullu valley in Himachal Pradesh. ठीक है, कुछ वैलीज भी आती हैं मिडिल Himalayas के अंदर बात हो रही है। Majority of the Himalayan hill station like Shimla, ठीक है, अब शिमला कहाँ पे पड़ता है? हिमाचल प्रदेश में पड़ता है। मसूरी कहाँ पे? उत्तराखंड में। डलहौजी कहाँ पे? हिमाचल प्रदेश में। रानीखेत कहाँ पे? उत्तराखंड में, ठीक है। नैनीताल उत्तराखंड में, ठीक है। अल्मोड़ा उत्तराखंड में, दार्जिलिंग वेस्ट बंगाल में ना, ये सारे के सारे जो है मिडिल Himalayas में आते हैं। और देखो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपसे कि भाई बताओ ये वाली वैलीज कहाँ पर है, ठीक है, कौन कौन सी वैलीज हैं और ये किसमें आती हैं, ग्रेटर Himalayas में आती हैं, ट्रांस Himalayas में आती हैं, मिडिल Himalayas में आती हैं। ये क्वेश्चन इस तरीके से एग्जामिनर जो है आपसे पूछता है। देखो आप जो है ना उसको सीरियस नहीं लेते हो, लेकिन एग्जाम में ये चीजें बहुत बारीकी से पूछी जाती हैं, ठीक है, इसलिए पेपर टफ नहीं होता है, बस हम कंफ्यूज हो जाते हैं। अपने आप को कंफ्यूज नहीं करना, बिल्कुल धैर्य से पढ़ना है, आराम से समझना है। क्वेश्चन एग्जामिनर कहना क्या चाहता है उस चीज को समझने की कोशिश करनी है। बहुत सारे पॉइंट ऐसे होते हैं जो आपको आते हैं लेकिन उसका रियलाइज आपको घर जाके होता है। क्यों? क्योंकि आप घर जाके जब आप देखते हो पेपर को फिर याद आता है अरे यार ये क्वेश्चन तो मुझे आता था, मैंने गलती कर दी। तो वो चीज आपको नहीं करनी है। जब भी आप एग्जाम देने बैठो बिल्कुल ठंडे दिमाग से बैठो और क्वेश्चन को समझो, ठीक है। देखो टाइम ज्यादा नहीं होता आपके पास, लेकिन jkssb की बात अलावा अगर मैं बात करूं, jkssb में तो बहुत ज्यादा टाइम मिलता है ऑफलाइन पेपर में, ठीक है। इसके अलावा अगर आप सेंट्रल लेवल की बात करूं तो ज्यादा टाइम नहीं होता आपके पास, लेकिन जितना भी टाइम होता है आप उस टाइम अगर आप अपने माइंड को रिलैक्स रख गए ना तो पेपर बहुत ईजी होता है। लेकिन अगर आप आपके माइंड में बहुत सारी बातें चल रही हैं कि पता नहीं पेपर कैसा आएगा, क्या क्या पूछा जाएगा, मुझे आता होगा नहीं आता होगा, अगर ये सब चीजें सोचने बैठ जाओगे ना तो फिर जो चीज आती भी होगी वो भी भूल जाएगी, ठीक है। इसलिए बिल्कुल रिलैक्स होकर पेपर देना, आराम से देना है, ठीक है। अभी आप देखो ये अगर ये चीजें आप सुन रहे हो, ईयरफोन लगा के अगर आप सुन रहे हो, कोई भी चीज अगर आप मतलब, अ, ऐसे सुन रहे हो ना तो आपको चीजें बहुत याद रहेंगी। देखो शिमला कहाँ पे, मसूरी, डलहौजी, रानीखेत, नैनीताल, ठीक है, अल्मोड़ा, दार्जिलिंग, ये सारी की सारी चीजें जो है उस टाइम एग्जामिनर क्वेश्चन को नए तरीके से नहीं डालता, वो घुमा फिरा क्वेश्चन को डालता है ताकि आपका माइंड चेक कर सके कि आप किस, किस लेवल तक के क्वेश्चन को हैंडल कर सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आ गया, ये दो चीजें हमने पढ़ ली, ग्रेटर Himalayas भी पढ़ ली जिनको हम हिमाद्री बोलते हैं, मिडिल Himalayas पढ़ ली जिनको हम लेसर Himalayas बोलते हैं। अब हम नेक्स्ट आते हैं नेक्स्ट वाले टॉपिक आउटर Himalayas के बारे में, ठीक है। चलिए आउटर Himalayas, सॉरी, <coughs> ये आ गया आउटर Himalayas, ठीक है। आउटर Himalayas के बारे में क्या है, the outer most range of the Himalaya is called the Shivalik. मैंने आपको बताया था ना, मैं आपको मैप के थ्रू भी समझाऊँगा आगे, ठीक है, बिल्कुल अभी ध्यान से पढ़िए, ठीक है, आप लिखने वाला काम करिए। सबसे पहले हमने पढ़ा ग्रेटर Himalayas। ग्रेटर Himalayas को हम हिमाद्री कहते हैं, हिम का मतलब ही बर्फ होता है, तो हिमाद्री हो गई जो बहुत बड़ी पहाड़ियाँ होती हैं।
उसके बाद ग्रेटर Himalayas के बारे में, उसके बाद हमने पढ़ा, हमने मिडिल हिमालय, जिनको हम लेसर हिमालय बोलते हैं, क्यों? क्योंकि ग्रेटर हिमालय से कम रेंज होती है। तो ग्रेटर हिमालय में डिफरेंस क्या है कि उनकी कंटिन्यूस रेंज होती है और मिडिल Himalayas में कंटिन्यूस रेंज नहीं होती है, क्योंकि नंगा ग्रेटर हिमालय जो है वो नंगा पर्वत से लेकर नामचा बरवा तक, यानी कश्मीर से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक है ना, और वो जो है मिडिल हिमालय जो है वो ग्रेटर हिमालय से थोड़ा नीचे आती है, ठीक है। तो वो जो है ज्यादा तक नहीं जाती, मतलब आसाम तक जाती है, उसके बाद वो खत्म हो जाती है। उसके बाद ये जो है ये आउटर Himalayas, ठीक है, the outer most range of the Himalayas called Shivalik, मैंने आपको पहले ही बता दिया, ठीक है, कि जो सबसे नीचे है मिडिल हिमालय से नीचे, उनको हम शिवालिक्स बोलते हैं, ठीक है, और उन्हीं को हम आउटर Himalayas भी बोलते हैं। ये कहाँ से होती है? जम्मू डिवीजन से लेकर आसाम तक चलती हैं, ठीक है। इनकी हाइट कितनी है? 900 से लेकर 1100 मीटर के बीच में है, ठीक है। These ranges are composed of unconsolidated sediments brought down by river, है ना, यानी जब भी पानी बहता है वो जो अपने साथ लेके आते हैं उससे बनती हैं सारी की सारी, ठीक है। Himalayan range located further north, these valleys are covered with thick gravel and alluvium. Alluvium का मतलब क्या होता है? देखो अलूवियम होती है जो पुरानी मिट्टी होती है, न्यू एंड ओल्ड सॉइल, उनको हम अलूवियम बोलते हैं ना, जिनको हम सॉइल के टॉपिक पढ़ेंगे उसमें हम कवर करेंगे, ठीक है। तो अब इसमें से कौन कौन सी आती है, देखें नीचे जम्मू रीजन में कौन कौन सी हिल्स आती हैं। हिल्स मैंने आपको पहले ही बता चुका, अगर आपको हिल्स के बारे में पता नहीं है पीछे जाके टॉपिक देख लीजिए, मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है कि अगर आपको पीछे वाला टॉपिक कवर नहीं है ना तो ये चीजें आपको समझ नहीं आने वाली। अगर आप पीछे पहले दो लेक्चर देख लीजिए, उसके बाद जाके इसको पता चले, इसको आप पढ़ सकते हो, ठीक है। देखिए ये आ गया जम्मू रीजन में कौन कौन सी हिल है, ठीक है, जम्मू रीजन में कौन कौन सी हिल है, ये जम्मू हिल्स है ना। अरुणाचल प्रदेश में कौन से, डाफला, मीरी, अबोर, मिशमी, है ना, मतलब हिल्स के नाम है ये सारे के सारे। उत्तराखंड में दहांग रेंज, दुंदवा रेंज, नेपाल में चोरी चौराया घाट हिल्स है ना, ये सारी सारी हिल्स के नाम है। अब देखो हिल्स के नाम जो है ना <coughs> यहाँ पे मैप में बहुत अच्छे से कवर किया हुआ है मैंने, ठीक है। अब ध्यान से देखना, हिल्स का नाम एक्चुअल में होते हिल्स ही हैं, बस अलग अलग जगह से अलग अलग नाम हो जाते हैं, इतना कोई इतना जो घबराने वाली बात ही नहीं है, ठीक है। अगर आपको ये मैप आता होगा, अगर आपने मेरी पहली दो वीडियो, तीन चार वीडियोस देखी होंगी, फर्स्ट आज I think जो है फिफ्थ लेक्चर है मेरा आज, ठीक है, तो चार वीडियो में मैंने यही बोला है कि मैप को समझिए। अगर आप मैप को समझ गए तो बात काम ही आसान है आपके लिए। देखिए ये अरुणाचल प्रदेश वाला एरिया है, यहाँ पे हिल्स को क्या बोला जाता है, देखो इस वाले एरिया में डाफला बोला जाएगा, मीरी बोला जाएगा, अबोर बोला जाएगा, मिशमी बोला जाएगा, ठीक है। और पटकाई बम हिल्स, ये बहुत बार एग्जाम में आया है, ये अरुणाचल प्रदेश और म्यांमार के बॉर्डर पे है पटकाई बम हिल्स, ठीक है। तो ये सारी की सारी अरुणाचल प्रदेश की हिल्स है, इन हिल्स का नाम है इनको, ठीक है। और आपको ये चीज याद रखनी है कि ये जो हिल्स है ना, हिल्स के नाम आपको याद रखने हैं। एग्जाम में पूछा जाता है कि ये वाली अबोर हिल्स कहाँ पर है, मिशमी हिल्स कहाँ पर है, कौन सी स्टेट में है, ठीक है, किसमें आती हैं, ग्रेटर Himalayas में आती है, मिडिल Himalayas में आती है, शिवालिक में आती है। तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए कि भाई सारी सारी शिवालिक्स में आती है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद नीचे आ जाइए मिकिर हिल्स, मिकिर हिल्स आसाम में है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। ये वाला जो ये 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 वाला जिसको पर स्टार लगा रहा हूं, एक पटकाई बम हिल्स एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। मिकिर हिल्स आसाम में, ये भी बहुत बार पूछा गया है। उसके बाद नागा हिल्स, ठीक है, नागा हिल्स नागालैंड में नागा को नागा हिल्स बोला जाता है, ठीक है। उसके बाद ईस्टर्न मणिपुर हिल्स, ये मणिपुर वाला एरिया है, तो यहाँ पे हिल्स को क्या बोला जाता है, ईस्ट मणिपुर हिल्स, ठीक है। उसके बाद लुशाई हिल्स या मिजो हिल्स, मिजोरम में हिल्स को क्या बोला जाता है, लुशाई या फिर मिजो हिल्स, ठीक है। उसके बाद त्रिपुरा में कोई खास है नहीं। उसके बाद अजय मेघालय के ऊपर देखिए, मेघालय में गारो हिल्स हैं, खासी हिल्स हैं, जंतिया हिल्स हैं, ठीक है, ये सारी की सारी ईस्ट वेस्ट हिल्स हैं। देखो अगर हिल्स के आप नाम आपको याद रह गए ना, तो ट्राइब का चैप्टर भी यहीं से कवर हो जाता है मैक्सिमम। मेघालय में कितने ट्राइब्स हैं, खासकर तीन जो यही हैं, ठीक है। देखिए जैसे गारो हो गया, खासी हो गया, जंतिया हो गया, तो ये ट्राइब्स भी हैं वहां पर। तो अगर आपको ट्राइब्स के ऊपर भी वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, लेकिन यार लाइक कर देना, ठीक है, और मेरी वीडियो को शेयर कर दिया करो यार। मुझे पूरा, मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं, ठीक है, देखिए मुझे वो नहीं है, लेकिन मैं कह रहा हूं गारंटी के साथ मैं कह सकता हूं कि मेरी जो भी वीडियोस है ना, जो भी कंटेंट है मेरे पास, ठीक है, वो पूरे के पूरे यूट्यूब में किसी के पास नहीं है, ठीक है, मैं गारंटी से कह सकता हूं ये चीज। तो ये सारी की सारी जो ये आसाम वाला एरिया है, सॉरी आसाम नहीं, मेघालय वाला एरिया है, तो मेघालय में ये ट्राइब्स भी हैं और हिल्स भी हैं, तो आपको जर्नी तौर पर याद रह जाएगा, ठीक है। तो I hope आपको इतना क्लियर हो गया होगा। फिर उसके बाद, उसके बाद <coughs> सॉरी, उसके बाद अब हम आ जाते हैं नॉर्थ ईस्ट वाले हिल्स के ऊपर, ठीक है। तो इससे पहले जो हमने कवर करा वो क्या क्या पढ़ा हमने, हमने सबसे पहले पढ़ा ट्रांस Himalayas के बारे में, कैराकोरम, कैलाश, लद्दाख, है ना, वो, वो पढ़ा। उसके बाद अब हमने ग्रेटर Himalayas, उसके बाद मिडिल Himalayas, उसके बाद शिवालिक्स के बारे में पढ़ा। फिर उसके बाद अब जो हम नॉर्थ ईस्ट के वाले हिल्स के बारे में हमने डिस्कस किया है ना, ये सारी की सारी जो है इसी में हमने डिस्कस किया। देखिए अब ध्यान से समझना, दाफला हो गया, मिशमी हो गया, अबोर हो गया, मीरी हो गया, पटका हिल्स, ये कहाँ की हैं? अरुणाचल प्रदेश में इनका हिल्स, ठीक है, हिल्स जो है अरुणाचल प्रदेश की हिल्स हैं। बनी किससे होती है? सेडिमेंट्री रॉक से बनी होती है। अब अब आप पूछोगे सर सेडिमेंट्री रॉक क्या होता है, तो मैं कहूंगा बेटे सब्र करो, जितना समझाया जा रहा है उतना पढ़ो। फिर उसके बाद जब वो टॉपिक आएगा ना रॉक्स वाला, सेडिमेंट्स वाला, तो वहां पे पढ़ा देंगे, ठीक है। इतना ज्यादा पेशेंस वो उतावला नहीं होना है, ठीक है। चलिए, मिकिर हिल्स कहां पर है? आसाम में, मैं ऑलरेडी मैप के थ्रू डिस्कस कर चुका हूं। गारो, खासी और जंतिया हिल्स कहां पर है? मेघालय में है। नागा हिल्स कहां पर है? नागालैंड में है। एक चीज और आपको लिखनी है कि क्या लिखनी है कि नागा में जो सबसे बड़ी पहाड़ी है, यानी जो सबसे बड़ी हिल्स है, उसका क्या नाम है? सारामती। इसकी हाइट कितनी है? 3826 मीटर। आपको हाइट याद रखने की जरूरत नहीं है, बस आपको इसी लेवल का याद रखना है। सारामती हाईएस्ट पीक जो है वो नागा हिल्स के अंदर आती है, ठीक है, is the highest peak. उसके बाद मिजो और लशाई या हिल्स कहाँ पर है? मिजोरम के अंदर यहाँ पे सबसे बड़ा <coughs> सॉरी यहाँ पे सबसे बड़ी जो पॉइंट है वो कौन सी है? ब्लू माउंटेन ठीक है, जो सबसे बड़ा पॉइंट है मिजोरम के अंदर, ठीक है। उसके बाद अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट वाले अरावली हिल्स के बारे में, ठीक है। तो अरावली हिल्स क्या है? अरावली हिल्स मैं आपको बताता हूं, सबसे पहले मैं आपको मैप के थ्रू समझाता हूं अरावली हिल्स के बारे में। ये देखिए <clears throat> यार, एक मिनट, चलिए कोई बात नहीं, मैप नहीं है, ठीक है। अगर आपको समझ नहीं आया होगा तो कोई बात नहीं, हम मैप के थ्रू फिर से दोबारा समझेंगे। आज मैंने पीपीटी मैप ऐड नहीं किया हुआ है, चलिए कोई बात नहीं। अरावली हिल्स क्या है कि ये ओल्डेस्ट माउंटेन्स है, oldest mountains of the world के अंदर, ठीक है। स्टार्ट कहां से होती है? Delhi, then pass through southern Haryana, Rajasthan and ends in Gujarat. यानी आप मान के चलिए एक मैप है, ठीक है, उस मैप में आप यहां से मान के दिल्ली है, दिल्ली इस तरीके से होते हुए, ठीक है, राजस्थान से होते हुए, गुजरात से, है ना, फिर से खत्म कहां पे होती है? गुजरात में खत्म होती है, इस तरीके से। इनको हम बोलते हैं अरावली हिल्स, ठीक है। तो 800 kilometre from Delhi to Palanpur in Gujarat, यानी गुजरात में कहां पे खत्म होती है? पालनपुर वाली साइड में खत्म हो जाती है, ठीक है। एवरेज हाइट कितनी है? 400 600 मीटर के बीच में है। हाईएस्ट पीक कौन सी है? Guru Shikhar peak in Mount Abu, ठीक है। अरावली हिल्स के अंदर सबसे बड़ी पहाड़ी कौन है? गुरु शिखर पहाड़ी है। कहां पर है? माउंट अबू। और माउंट अबू कहां पर है? माउंट अबू राजस्थान के अंदर है, राजस्थान के अंदर है, ठीक है। अच्छा, राजस्थान में और क्या है, एक बार फिर से पढ़ लेते हैं, राजस्थान के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं, है ना। तो राजस्थान में बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन वन बाय वन करके थोड़ा अब मैं स्टैटिक पॉइंट को भी इंक्लूड करने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। राजस्थान में क्या दिलवाड़ा टेम्पल है, और मैंने आपको बोला हुआ है कि अगर आपको टेम्पल्स पे वीडियो चाहिए तो मुझे जरूर कमेंट करके बताना, ठीक है। और मेरी वीडियो कैसी लगी यार बता देना, ठीक है, और शेयर भी कर देना यार, ठीक है। जब वीडियोस पे लाइक नहीं होते हैं ना तो मुझे बहुत दुख होता है, फिर मेरा मन ही नहीं करता मतलब काम करने का, ठीक है। तो दिलवाड़ा टेम्पल कहां पर है? राजस्थान में है, ठीक है। गुरु शिखर सबसे बड़ी पहाड़ी कौन सी है? गुरु शिखर पहाड़ी कहां पर है? माउंट अबू। माउंट अबू कहां पर है? राजस्थान में। राजस्थान में कौन सा टेम्पल है? दिलवाड़ा टेम्पल बहुत फेमस है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। उसके बाद माउंट अबू एक नेशनल पार्क भी है, ठीक है। राजस्थान जो है वो सबसे बड़ा एरिया वाइज जो है पूरे इंडिया के अंदर सबसे बड़ी जो स्टेट है एरिया वाइज वो राजस्थान है, ठीक है। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही बहुत है डिस्कस, है ना। देन फिर उसके बाद <clears throat> ये चीजें हमने पढ़ ली। अब हम नेक्स्ट पे आते हैं, अरावली हिल्स तो हमने हो गए, ठीक है। अब उसके बाद अब हम आते हैं रेंजेस के ऊपर। <coughs> देखिए ये है विंध्या रेंज और ये सतपुड़ा रेंज। अगर आपको मैप आता होगा तो आप इजीली से पहचान पाओगे कि विंध्या रेंज और सतपुड़ा रेंज क्या होती है। देखिए कहां से होती है, विंध्या रेंज गुजरात से स्टार्ट होती है, उसके बाद ये राजस्थान वाले एरिया को टच करती हैं, ठीक है, राजस्थान के बॉर्डर को टच करती हैं, पूरा एरिया टच नहीं करती हैं, बॉर्डर को टच करती हैं। जैसे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर होता था, ठीक है, इसी तरीके से सिर्फ बॉर्डर को टच करती हैं और मध्य प्रदेश से होते हुए ठीक है, ये यहाँ से होते हुए यूपी वाली साइड से होते हुए सीधा कहाँ पे आ जाती है, बिहार में, ठीक है। और ये छत्तीसगढ़ वाला एरिया भी इसको टच कवर करती है, ठीक है। ये जो इलाहाबाद वाला एरिया है, मिर्जापुर वाला एरिया है ना, बुंदेलखंड वाला जो है एरिया है, इनको टच करके होते हुए सीधा कहाँ पे आ जाती है, यहाँ पे खत्म हो जाती है, बिहार में खत्म हो जाती है, इस वाले एरिया में बिहार में खत्म हो जाती है, ठीक है। और सतपुड़ा रेंज कहाँ से शुरू होती है, ये भी गुजरात से शुरू होते हुए सीधा मध्य प्रदेश से और महाराष्ट्र से, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के बॉर्डर पे चलते हुए सीधा छत्तीसगढ़ में आके खत्म हो जाती है, ठीक है, छत्तीसगढ़ में। तो देखिए अब इसके अंदर भी हिल्स आती हैं, तो उनका नाम क्या है, मैंने आपको पहले बताया हुआ, अलग अलग जगह पे अलग अलग नाम से। जैसे महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के बॉर्डर पे जो हिल आती है, इसकी रेंजेस की जो रेंज आती है उसका क्या नाम है, तो यहाँ पर जो नाम है <clears throat> वो महादेव हिल्स नाम है। जो यहाँ पे पहाड़ियों पे बॉर्डर पे पहाड़ियां आती है वहां पे उसका नाम जो महादेव हिल्स नाम आता है। और जो छत्तीसगढ़ में जब ये सतपुड़ा रेंज पहुंच जाती है तो क्या नाम बन जाता है इसका, मैकाल हिल्स बन जाता नाम, ठीक है। ये आपको याद रखनी है। यहाँ पे महाराष्ट्र और महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के बॉर्डर पे क्या नाम आता है, महादेव हिल्स नाम है। जब ये यही रेंज जो है यहाँ पे पहुंच जाती है छत्तीसगढ़ में तो क्या नाम रखा जाता है वहां, मैकाल हिल्स, ठीक है। ये आपको याद रखना है। तो <clears throat> आप आई होप आपको इतना क्लियर हो गया होगा मैप के थ्रू, ठीक है। ये मैंने कोशिश की है क्लियर करने की। और आपको एक चीज याद रखनी है, जो जितने भी हमारे रिवर्स हैं, जितने भी हमारे रिवर्स हैं वो सारे के सारे रिवर कहां पे गिरते हैं, बे ऑफ बंगाल में। दो को छोड़ के, एक नर्मदा और एक तापी, ये सारी सारी कहां पे आ जाती है, अराबियन सी में आ जाती है, इस वाली साइड में, ठीक है। तो नर्मदा जो कहां पर है, विंध्या और सतपुड़ा रेंज के बीच में बहती हुई सीधा होते यहाँ पे आ जाती है, ठीक है। और तापी कहां पे आती है, सतपुड़ा के साउथ वाली साइड में, ठीक है, यहां से होते हुए इस साइड है, सतपुड़ा के इस साइड वाले एरिया में होते हुए तापी अराबियन सी में गिर जाती है। ये दो आपको याद रखनी है। वैसे भी हम रिवर्स वाले टॉपिक में उसको कवर करेंगे, लेकिन जनरल तौर पर मैं बता रहा हूं, ठीक है। अब हम इनके बारे में पढ़ के चैप्टर डिस्कस खत्म करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं हम विंध्या रेंज के बारे में। देखिए मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं इसमें, it runs east west direction, मैंने आपको मैप के थ्रू ऑलरेडी समझाया हुआ है, है ना, ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन। देखिए ईस्ट, इस साइड ईस्ट पड़ता है और इस साइड वेस्ट पड़ता है, तो ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में चलती है ये, ठीक है। East west direction from south Gujarat to Sarsana in Bihar for distance of 1200 kilometre. Average height कितनी है, 300 से लेकर 600 फीट मीटर के बीच में है। Vindhyas are continued eastward as the Barnar and Kaimur hills, ठीक है, इनको हम कैमूर हिल्स के नाम से जानते हैं, ठीक है। In Bihar the Vindhyas are known as Kaimur hills, यानी जहां पे विंध्या खत्म हो जाती है ना बिहार के अंदर, ठीक है, मैं आपको मैप के थ्रू बताता हूं। देखिए ये कौन सा एरिया है, ये बिहार वाला एरिया है, ये यूपी वाला एरिया है। तो जहां पर ये खत्म हो जाती है बिहार वाली इस वाली एरिया, इसको हम क्या बोलते हैं वहां पे, कैमूर हिल्स बोलते हैं, ठीक है। The highest point of the Vindhyas is the Sadbhavana Shikhar, ठीक है, जो सबसे बड़ा पॉइंट है, विंध्या, विंध्या रेंज की बात हो रही है, जो सबसे बड़ा जो पॉइंट है उस पॉइंट का क्या नाम है, सद्भावना शिखर, ठीक है, जिसको हम गॉड गुडविल पीक भी बोलते हैं, विच लाइज 2460 फीट यानी 752 metre above the sea level. Measure कहाँ से करते हैं हम? सी लेवल से मेजर करते हैं। अब इसके तरीके से हम सत-, सतपुड़ा रेंज के बारे में डिस्कस करते हैं। सतपुड़ा रेंज में अब है कि Satpura range is series of seven mountains, सात है ना, सत, सात नाम ही वहाँ से रखा गया सतपुड़ा है ना, सात से मतलब, अ, सात रेंजेस आती है इसके अंदर। It runs in an east west direction south of the Vindhyas and in between the Narmada and Tapi, ठीक है, तो मैंने वो ऑलरेडी बता चुका हूं, ठीक है। उसके बाद commencing from the Raj Rajpipla hills in the west through the Mahadev hills to the Maikala range, it stand for distance of over nine mile के। मैंने आपको बता दिया महादेव कहां पे बोलते हैं और मैकाल्स कहां पे बोलते हैं, ठीक है। Dhupgarh near Pachmarhi and Mahadev hills is the highest peak. सबसे बड़ा पॉइंट कौन सा है इसका? धूपगढ़, सतपुड़ा रेंज की बात हो रही है, ठीक है। और विंध्या रेंज में कौन सी है हाईएस्ट पॉइंट? विंध्या की जो सद्भावना शिखर है, ये आपको याद रखनी है। तो I hope आपको इतना क्लियर हो गया होगा। कल जो है इस Mountains of India का लास्ट टॉपिक होगा, कल हम इस Mountains of India के वाले पार्ट्स कवर करेंगे, अ, खत्म करेंगे। फिर उसके बाद जो है लेपुलेख, सॉरी जितने भी पासेस है उनके बारे में डिस्कस करेंगे विद पिक्टोग्राफिक इमेज के बारे में, ठीक है। तो जो भी होगा नेक्स्ट वाले क्लास में हम डिस्कस कर लेंगे उसको, ठीक है। और मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ यार, मेरी क्लास जो है ना टोटल फाइव डेज ही आएगी, ठीक है, यानी five days in a week, ठीक है, सिर्फ पांच दिन ही एक वीक में आएगी। तो इसके अलावा अगर आपको कोई चीज समझ नहीं आती है आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हो, ठीक है। और यार कम-, वीडियोस को लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना, ठीक है। अगर मैं आपके लिए इतनी मेहनत करता हूं तो आपका भी फर्ज बनता है कि थोड़ा बहुत है ना कंप्रोमाइज कर लेंगे भाई भाई के तौर पे, है ना। <clears throat> तो कुछ और, और है समझने वाला तो वो भी डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वाले क्लास में, ठीक है। I hope मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है, ठीक है। फिर भी अगर कोई डाउट रहता है आपको तो मैं हमेशा जैसे बोलता हूं कि आपको कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है कि कहां पे <clears throat> कोई चीज कौन सी आपको समझ नहीं आई, ठीक है। तो ये सारी की सारी जो है आज हमने डिस्कस कर ली हुई हैं, ग्रेटर Himalayas, मिडिल Himalayas, है ना, ये सारी की सारी आज जो हमने डिस्कस कर ली हुई हैं, कवर भी कर दी हैं, ठीक है। ये ग्रेटर Himalayas के बारे में मैंने आपको, आपको बता दिया। ग्रेटर Himalayas के बाद ये ग्रेटर Himalayas, उसके बाद मिडिल Himalayas, ठीक है। अगर आपको ये चीज पढ़नी है या लिखनी है तो आप वीडियोस पॉज करके देख लेना, ठीक है। उसके बाद ये मिडिल Himalayas हमने डिस्कस कर लिया हुआ है, ठीक है। इसके बाद हमने Himalayas के आउटर Himalayas ये भी डिस्कस कर लिया हुआ हमने। उसके बाद ये मैप के थ्रू मैंने हिल्स के बारे में बताया हुआ है, ठीक है। ये सारी सारी हिल्स हैं। तो मैंने आपको वो बताना था कि, अ, उसके बारे में, अ, अरावली हिल्स के बारे में। तो अब जब हम नेक्स्ट मैप बनाएंगे ना, मैप डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वाली क्लास में, तो वहां पे मैं आपको कवर करवा दूंगा, ठीक है। उसको आपको चिंता लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है? ये सारी सारी हिल्स आ गई, हिल्स आपको याद रखनी है, एग्ज़ाम में बहुत बार पूछी गई है, इस इस चीज़ का ध्यान रखना आपने, ठीक है? तो बाकी यार अगर कोई भी सजेशन होगा या आपको कोई भी चीज़ समझ ना आती होगी वो मुझे बता देना कमेंट सेक्शन में, ठीक है? कल जो है हम <clears throat> Ghats के बारे में पढ़ेंगे, आज हमने रेंजेस खत्म कर दी, कल हम घाट्स के बारे में पढ़ेंगे, विद पिक्टोग्राफिक इमेज के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है? तो आज का लेक्चर हम यहीं पे खत्म करते हैं, ठीक है? Best of luck, bye, love you all.